नमस्कार, भारतवाणी से मैं कविता स्वागत करती हूँ आप सबका वेदव्यास रचित अध्यात्म रामायण की मेरी इस श्रृंखला में। आज हम पढ़ेंगे बालकांड से चतुर्थ सर्ग। श्री राम का जन्म हो चुका है, तरह तरह की बाल लीलाएँ कर रहे हैं श्री राम और सबके हृदय को हर्षित कर रहे हैं। माताओं के, पिता दशरथ के, अयोध्या वासियों के, सबके हृदय में अपना घर बना रहे हैं। शिक्षा दीक्षा समाप्त होने को है और अब आने वाली है वो घड़ी जिसके कारण हुआ है श्री राम का अवतार। उसका पहला चरण है ये विश्वामित्र जी का आगमन, राम और लक्ष्मण का उनके साथ जाना और ताड़का का वध करना। तो चलिए प्रारंभ करते हैं आज का पाठ। कदाचित् कौशिकोऽभ्यागादयोध्यां ज्वलनप्रभः द्रष्टुं रामं परात्मानं जातं ज्ञात्वा स्वमायया। दृष्ट्वा दशरथो राजा प्रत्युत्थाय चिरेण तु वसिष्ठेन समागम्य पूजयित्वा यथाविधि। अभिवाद्य मुनिं राजा प्राञ्जलिर्भक्तिनम्रधीः कृतार्थोऽस्मि मुनीन्द्राहं त्वदागमनकारणात्। त्वद्विधा यद्गृहं यान्ति तत्रैवायान्ति सम्पदः। यदर्थमागतोऽसि त्वं ब्रूहि सत्यं करोमि तत्। तो श्री महादेव जी पार्वती जी को कथा सुनाते हुए आगे कहते हैं कि एक बार अग्नि के समान तेजस्वी महर्षि विश्वामित्र परमात्मा को अपनी ही माया से राम रूप में प्रकट हुए जान उनके दर्शन करने के लिए अयोध्यापुरी में आए। उन्हें देखते ही महाराज दशरथ तुरंत उठ खड़े हुए और वशिष्ठ जी के सहित आगे आकर उनका स्वागत किया और यथाविधि पूजन तथा अभिवादन कर राजा ने भक्ति विनम्र चित्त से हाथ जोड़कर मुनि से कहा, हे मुनींद्र, आपके शुभागमन से आज मैं कृतकृत्य हो गया। जिस घर में आप जैसे महानुभाव पधारते हैं उसमें सभी संपत्तियाँ आ जाती हैं।
अब आप यह बताइए कि आपका शुभागमन किस लिए हुआ है। मैं आपसे सत्य कहता हूँ, मैं आपकी आज्ञा का पालन अवश्य करूँगा। विश्वामित्रोऽपि तं प्रीतः प्रत्युवाच महामतिः। अहं पर्वणि सम्प्राप्ते दृष्ट्वा यष्टुं सुरान् पितॄन्। यदारभे तदा दैत्या विघ्नं कुर्वन्ति नित्यशः। मारीचश्च सुबाहुश्चापरे चानुचरास्तयोः। अतस्तयोर्वधार्थाय ज्येष्ठं रामं प्रयच्छ मे। लक्ष्मणेन सह भ्रात्रा तव श्रेयो भविष्यति। वसिष्ठेन सहामन्त्र्य दीयतां यदि रोचते। पप्रच्छ गुरुमेकान्ते राजा चिन्तापरायणाः। किं करोमि गुरो रामं त्यक्तुं नोत्सहते मनः। बहुवर्षसहस्रान्ते कष्टेनोत्पादिताः सुताः। चत्वारो अमरतुल्यास्ते तेषां रामोऽतिवल्लभः। रामस्त्वितो गच्छति चेन्न जीवामि कथञ्चन। प्रत्याख्यातो यदि मुनिः शापं दास्यत्यसंशयः। कथं श्रेयो भवेन्मह्यं सत्यं चापि न स्पृशेत्। तो अब महामती विश्वामित्र जी ने उनसे प्रसन्न होकर कहा कि जब कभी पर्व काल उपस्थित हुआ देखकर मैं देव और पितृगणों के लिए यजन करना आरंभ करता हूँ तो सदा ही मारीच सुबाहु और उनके अन्यान्य अनुयायी दैत्यगण उसमें विघ्न डाल देते हैं। इसलिए उनका वध करने के लिए तुम अपने बड़े पुत्र राम को भाई लक्ष्मण के सहित मुझे दे दो, इससे तुम्हारा भी परम कल्याण होगा। इस विषय में वशिष्ठ जी से सम्मति करके यदि तुम्हारी इच्छा हो तो तुम मुझे दोनों कुमारों को दे दो। तब राजा ने चिंताकुल होकर एकांत में गुरु जी से पूछा, हे गुरु, सहस्त्रों वर्ष बीतने पर बड़े कष्ट से मुझे ये देवताओं के सदृश चार पुत्र मिले हैं। इनमें राम मुझे बहुत ही प्रिय हैं। सो अब मैं क्या करूँ? मेरा चित्त तो राम को छोड़ने के लिए तैयार नहीं है। यदि राम यहाँ से चला जाएगा तो मैं किसी प्रकार भी जी नहीं सकूँगा।
परंतु यदि मैं सूखा जवाब दूँ तो यह निश्चय है कि मुनि मुझे श्राप दे देंगे। अतः अब यह बताइए कि मेरा हित किस प्रकार हो और मैं असत्य भाषण से भी कैसे बचूं। शृणु राजन् देवगुह्यं गोपनीयं प्रयत्नतः। रामो न मानुषो जातः परमात्मा सनातनः। भूमेर्भारावताराय ब्रह्मणा प्रार्थितः पुरा। स एव जातो भवने कौसल्यायां तवानघ। त्वं तु प्रजापतिः पूर्वकश्यपो ब्रह्मणः सुतः। कौसल्या चादितिर्देव माता पूर्वं यशस्विनी भवन्तौ तप उग्रं वै ते पाथे बहुवत्सरम्। अग्राम्यविषयौ विष्णुपूजाध्यानैकतत्परौ तदा प्रसन्नो भगवान् वरदो भक्तवत्सलः। वृणीष्व वरमित्युक्ते त्वं मे पुत्रो भवामल इति त्वया याचितोऽसौ भगवान् भूतभावनः। तथेत्युक्त्वाद्य पुत्रस्ते जातो रामः स एव हि। शेषस्तु लक्ष्मणो राजन् राममेवान्वपद्यत। जातौ भरतशत्रुघ्नौ शङ्खचक्रे गदाभृतः। योगमायापि सीतेति जाता जनकनन्दिनी। विश्वामित्रोऽपि रामाय तां योजयितुमागतः। एतद्गुह्यतमं राजन्न वक्तव्यं कदाचन। अतः प्रीतेन मनसा पूजयित्वाथ कौशिकम्। प्रेषयस्व रमानाथं राघवं सह लक्ष्मणम्। तो राजा दशरथ अब वशिष्ठ जी से सलाह लेते हैं। तो वशिष्ठ जी उन्हें समझाते हैं कि राजन, देवताओं से भी गुप्त रखने योग्य कुछ बात है जो सुनो, इसे किसी प्रकार प्रकट न होने देना चाहिए। ये राम मनुष्य नहीं है, साक्षात पुराण पुरुष परमात्मा ही अपनी माया से इस रूप में प्रकट हुए हैं।
हे अनघ, पूर्व काल में पृथ्वी का भार उतारने के लिए ब्रह्मा जी ने भगवान से प्रार्थना की थी। उसे पूर्ण करने के लिए उन परमेश्वर ने तुम्हारे यहाँ कौशल्या के गर्भ से जन्म लिया है। पूर्व जन्म में तुम ब्रह्मा जी के पुत्र प्रजापति कश्यप थे और यशस्विनी कौशल्या देव माता अदिति थी। उस समय तुम दोनों ने बहुत वर्षों तक ग्राम्य विषयों से रहित और एकमात्र भगवान विष्णु की पूजा तथा ध्यान में तत्पर रहकर बड़ा उग्र तप किया था। तब कालांतर में भक्तवत्सल वरदायक भगवान ने तुम दोनों पर प्रसन्न होकर कहा था कि वर मांगो। तो तुमने भगवान से यही मांगा कि हे निरंजन, आप हमारे पुत्र हो। तब भूत भावन भगवान ने कहा कि ऐसा ही हो। इसलिए वे ही विष्णु भगवान इस समय राम रूप से तुम्हारे पुत्र हुए हैं और उनकी सेवा करने के लिए शेष जी लक्ष्मण के रूप में प्रकट होकर उनके अनुयायी हुए हैं। भगवान गदाधर के शंख और चक्र ने भरत और शत्रुघ्न के रूप में अवतार लिया है तथा योग माया जनक दुलारी सीता जी होकर प्रकट हुई हैं। इस समय विश्वामित्र जी राम से सीता का संयोग कराने के लिए ही आए हैं। राजन, यह रहस्य अत्यंत गुह्य है, इसे कभी प्रकाशित मत करना। अब संपूर्ण रहस्य तुमको मालूम हो गया है, इसलिए अब तुम प्रसन्न चित्त से श्री विश्वामित्र जी का सत्कार करके लक्ष्मीपति श्री रघुनाथ जी को लक्ष्मण सहित इनके साथ भेज दो। वसिष्ठेनैव मुक्तस्तु राजा दशरथस्तदा। कृतकृत्यमिवात्मानं मेने प्रमुदितान्तरः। आहूय राम रामेति लक्ष्मणेति च सादरम्। आलिङ्ग्य मूर्ध्न्यवघ्राय कौशिकाय समर्पय। ततोऽतिहृष्टो भगवान् विश्वामित्रः प्रतापवान्। आशीर्भिरभिनन्द्याथ आगतौ रामलक्ष्मणौ। गृहीत्वा चापतूणीरबाणखड्गधरौ ययौ। किञ्चिद्देशमतिक्रम्य राममाहूय भक्तितः। ददौ बलां चातिबलां विद्ये द्वे देवनिर्मिते। ययोर्ग्रहणमात्रेण क्षुत्क्षामादि न जायते।
तब वशिष्ठ जी के इस प्रकार कहने पर राजा दशरथ ने उस समय अपने आप को कृतकृत्य माना और प्रसन्न चित्त से आदर पूर्वक हे राम हे राम, हे लक्ष्मण, ऐसा कहकर अपने दोनों पुत्रों को पुकारा तथा उन दोनों भाइयों के आने पर उन्हें हृदय से लगाकर और उनका सिर सूंघ कर श्री विश्वामित्र जी को सौंप दिया। तब अति प्रतापी भगवान विश्वामित्र जी ने उन्हें अत्यंत प्रसन्नतापूर्वक आशीर्वाद देकर सम्मानित किया और फिर धनुष, तरकश, बाण एवं खड्ग आदि से सुसज्जित होकर अपने पास आए और लक्ष्मण को साथ लेकर विश्वामित्र जी वहाँ से चल पड़े। अब थोड़ी दूर जाने पर विश्वामित्र जी ने भक्तिपूर्वक राम को बुलाया और उन्हें देव निर्मित बला और अतिबला नाम की ऐसी दो विद्याएँ दी, जिनके ग्रहण करने से ही क्षुधा और दुर्बलता आदि की कोई बाधा नहीं होती है। क्षुधा अर्थात भूख और दुर्बलता कमजोरी। तो तात्पर्य यह है कि उनकी जो दो विद्याएँ विश्वामित्र से मिली, उससे उनको कभी भूख प्यास नहीं लगती थी, कभी किसी प्रकार की निर्बलता, दुर्बलता शरीर में अनुभव नहीं होती थी। तत उत्तीर्य गङ्गां ते ताटकावनमागमन्। विश्वामित्रस्तदा प्राह रामं सत्य पराक्रमम्। अत्रास्ति ताटका नाम राक्षसी कामरूपिणी। बाधते लोकमखिलं जहितां विचारयन्। तथेति धनुरादाय सगुणं रघुनन्दनः। टङ्कारं करोत्तेन शब्देनापूरयध्वनम्। तच्छ्रुत्वा सह मानसा ताटका घोररूपिणी। क्रोधसम्मूर्छिता राममभिदुद्राव मेघवत्। तामेकेन शरेणाशु ताडयामास वक्षसि। पपात विपिने घोरा वमन्ती रुधिरं बहु। ततोऽतिसुन्दरी यक्षी सर्वाभरणभूषिता। शापात् पिशाचतां प्राप्ता मुक्ता राम प्रसादतः। नत्वा रामं परिक्रम्य गता रामाज्ञया दिवम्। ततो अतिहृष्टः परिरभ्य रामं मूर्धन्यवघ्राय विचिन्त्य किञ्चित्। सर्वास्त्रजालं सरहस्य मन्त्रं प्रीत्याभिरामाय ददौ मुनीन्द्रः। तब विश्वामित्र जी के साथ राम और लक्ष्मण चल दिए हैं। गंगा जी को पार करके वे ताटका वन में आए। तब विश्वामित्र जी ने सत्य पराक्रमी श्री राम से कहा कि ये ताटका नाम की इच्छानुसार रूप धारण करने वाली राक्षसी का प्रदेश है, वो यहाँ रहती है और इस प्रदेश के समस्त निवासियों को अत्यंत कष्ट पहुंचाती है। इसको ताड़का वन कहते हैं। तुम बिना कुछ सोच विचार के बस उसे मार डालो, नष्ट कर डालो। तब रघुनाथ जी ने बहुत अच्छा कह धनुष पर प्रत्यंचा चढ़ाकर टंकार किया, जिसके शब्द से वह संपूर्ण गुंजायमान हो गया। उस शब्द को सुनकर घोर रूपिणी ताटका उसे सहन न कर सकने के कारण क्रोध से पागल होकर मेघ के समान राम की ओर दौड़ी। भगवान राम ने तुरंत ही उसके वक्षस्थल में एक बाण मारा, जिससे वह घोर राक्षसी बहुत सा रुधिर उगलती हुई उस वन में गिर पड़ी। फिर शापवश पिशाचता को प्राप्त हुई वह ताटका श्री रामचंद्र जी की कृपा से शाप मुक्त होकर एक सर्वालंकार विभूषिता परम सुंदरी यक्षिणी हो गई तथा रामचंद्र जी की परिक्रमा करके उन्हें प्रणाम कर उनकी आज्ञा से स्वर्गलोक को चली गई। तब मुनिवर विश्वामित्र जी ने अति हर्षित होकर राम जी का आलिंगन किया और उनका सिर सूंघ कर कुछ सोच विचार कर रहस्य और मंत्र आदि के सहित समस्त अस्त्र शस्त्र प्रीतिपूर्वक अभिराम राम को प्रदान किए। तो यहाँ पे हम समाप्त करते हैं बालकांड से चतुर्थ सर्ग। इति श्रीमद् अध्यात्म रामायणे उमा महेश्वर संवादे बालकांडे चतुर्थ सर्ग। जय श्री सीता राम, जय भारत।